मेरे प्यारे देश्वासियों, पिछले कुछ महेनों से पुरे देश ने एक जूठ होकर जिस तरह कोरोना से मुकाबला किया है, उसने अनेक आशंकाओं को गलत साबित कर दिया है। आज हमारे देश में रीकवरी रेट अन्य देशों के मुकाबले बहतर है। साथ ही हमारे देश में कोरोना से मुर्त्य दर्भी दुनिया के जाधातर देशों से काफी कम है। निश्चित रुप से एक भी व्यक्ति को खोना दुखत है। लेकिन भारत अपने लाखों देश वाशों का जीवन बचाने में सफल भी रहा है। लेकिन साथियों कोरोना का खत्रा टला नहीं है। कई स्थानों पर यह तेजी से फैल रहा है। हमें बहुत ही जादा सतर्क रहने की जरूरत है। हमें यह ध्यान रखना है कि कोरोना अब भी उतना ही घातक है जितना शुरू में था। इसलिए हमें पूरी सावधानी बरतनी है। चहरे पर मास्क लगाना या गमचे का उप्योग करना, दोगज की दुरी लगातार हाथ धोना, कहीं पर भी थूंकना नहीं, साव सफाई का पूरा ध्यान रखना। यही हमारे हतियार हैं जो हमें कॉरोना से बचा सकते हैं। होती हो मन करता हो उतार देना है तो पल भर के लिए उन डॉक्टर्स का स्मरण कीजिए उन नर्सों का स्मरण कीजिए हमारे उन कॉरोना वारियर्स का स्मरण कीजिए अब देखिए वह मास्क पहन करके गंटों तक लगातार हम सब के जीवन को बचाने के लिए जुटे रहते ह आठ आठ दस दस घंटे तक मास पहने रखते हैं क्या उनको तकलिब नहीं होती होगी थोड़ा सा उनका स्मर्ण कीजिए आपको भी लगेगा कि हमें एक नागरिक के नाते इसमें जराबी कोता ही न बरतनी है न किसी को बरतने देनी है एक तरफ हमें कोरोना के खिलाब लड़ाई को पूरी सजक्ता और सतर्क्ता के साथ लड़ना है तो दूसरी और कठोर महनत से व्यवसाय, नोकरी, पढ़ाई जो भी कर्तबे हम निभाते हैं उसमें गति लानी हैं उसको भी नई उन्चाई पर ले जाए